मजबूरी है, क्यों भूषण जरूरी है? मोदी क्या मजबूरी है, क्यों भूषण जरूरी है? मन की बात देश को हो दिल से बताइए, मन की बात देश को हो दिल से बताइए। देश की जनता जागी उठी है, देश की जनता जागी उठी है, मच गया हाहाकार, बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान।
देश की जनता जागी उठी है। कार बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान।
मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ, मेरे दिल के कुछ और भी दर्द हैं, कुछ और भी मैं आपसे बयां करना चाहता हूँ कि मान दिलाने आया हूँ। हमारी बहन और बेटियों के साथ इन्होंने जो अन्याय किया है, कहीं ना कहीं इनके साथ जो हमने देखा।
सम्मान दिलाने आया हूँ।
जब जब राजनीति लड़खड़ा जाती है तो कहीं ना कहीं साहित्य उसमें अपना प्रवेश कर देता है और साहित्य ये बता देता है कि राजनीति जो है कहीं ना कहीं हम बदल देंगे। आपको याद होगा कि आज़ादी के पहले भी तमाम ऐसे साहित्यकार हुए जिन्होंने साहित्य के माध्यम से राजनीति को बदलने का प्रयास किया, देश को आज़ाद करवा दिया और देश को आज़ाद कराने के साथ साथ ये बता दिया कि साहित्य कभी रुकेगा नहीं, कलम कभी रुकेगी नहीं। और कलम की ताकत इतनी होती है कि कोई सड़क से संसद और संसद से सड़क पर भी आ सकता है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ ऋतिक सविता, स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, मैं jantar-mantar पर मौजूद हूं और लगातार महिला खिलाड़ी जो अपना प्रोटेस्ट कर रही हैं, ब्रजभूषण शरण सिंह का इस्तीफा मांगा जा रहा है और इसके साथ साथ गिरफ्तारी की भी मांग की जा रही है और तमाम लोग मिलते हैं, लेकिन कुछ खास लोग यहाँ पर मिले हैं जो कहीं ना कहीं साहित्य प्रेमी हैं, साहित्य को लिखते हैं, कलम को धार देते हैं, उसी कलम की ताकत के द्वारा यहाँ पर बीजेपी सरकार को चुनौती दे रहे हैं, सरकार को आईना दिखाने का काम कर रहे हैं। सर, पहले तो मैं आपका नाम जानना चाहूँगा कि आपका नाम क्या है।
सर, मैं राम प्रजापति भोपाल मध्य प्रदेश से हूँ। पिछले छः दिन से मैं हमारे हीरोज़ के साथ यहाँ पर प्रोटेस्ट, प्रोटेस्ट में हूँ और मैं यहाँ दिन रात समय दे रहा हूँ।
पहले मैं आपसे दो तीन सवाल करूंगा, इसके बाद जो है आप कहीं ना कहीं अपने साहित्य और कलम को धार देंगे, वो अच्छी बात है।
जी। जी जी।
क्या लगता है कि जो vinesh phogat है, जो साक्षी मलिक हैं, बजरंग पूनिया जो लगातार जो है यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्या यहाँ पर न्याय मिलेगा?
जी।
क्योंकि लगातार आठ दिन बारिश भी हो रही है, मौसम भी आप देख सकते हैं, इसके साथ बिजली पानी काट दिया जाता है, तमाम जद्दोजहद के साथ, संघर्ष के साथ लगातार जो है आंदोलन जारी है, लेकिन न्याय के लिए अभी तक बीजेपी सरकार ने कोई भी जो है टिप्पणी नहीं की है।
देखो, हम संघर्ष के मैदान में हैं, आंदोलन में हैं। आंदोलन का मतलब ही संघर्ष होता है और आज हम सभी को हमारे हीरोज़ का साथ देने का टाइम है। यदि आज हमने इनका साथ नहीं दिया ना, आने वाला टाइम, आने वाली पीढ़ी हमको यही याद रखेंगे कि आप न्याय के साथ नहीं खड़े थे, है ना। यदि आप अन्याय को भी गुप्त रूप से सहते रहना भी उसका साथ देना होता है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा आइए, हमारे इस खिलाड़ियों का सहयोग करिए। मेरी कविता की कुछ लाइनें हैं, वो पूरा मैसेज आपको देती हैं, उसको बड़े ध्यान से सुनिए और अपने इन हीरोज का सम्मान करिए।
बिल्कुल, मैं अभी अब आपकी कविताओं की जो है यहाँ पर जरूर सुनूंगा। मैं चाहूँगा कि आप अपनी कविता के माध्यम से, अपने साहित्य के माध्यम से जो है देश की सरकार को बताएं कि आखिर क्यों यहाँ पर खिलाड़ी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उसके पहले पहले मैं इनसे सवाल लेना चाहूँगा। सर, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अजय कुमार है।
अजय कुमार जी, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि क्या भारत देश अब प्रोटेस्ट जेवी देश बन चुका है? क्योंकि आप देख सकते हैं सड़क से लेकर संसद तक हर एक जगह जो है अब प्रोटेस्ट किया जा रहा है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी परेशान है, दूसरी तरफ केजरीवाल भी परेशान है, तीसरी तरफ जो है यहाँ पर तमाम मुद्दों को लेकर जो है प्रोटेस्ट चल रहा है। vinesh phogat यहाँ पर खड़ी है। न्याय व्यवस्था क्या ध्वस्त हो चुकी है?
देखिए, सबसे पहले आपने कहा कि आंदोलन ऐसे चलते रहेगा, तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि दिल्ली को आंदोलन का शहर ही कहा जाता है, जुलूसों का शहर जो है दिल्ली है। और जहाँ तक आंदोलन की बात करते हैं तो मैं मानता हूँ, इतिहास आप भी पढ़ रहे हैं, हम भी पढ़ रहे हैं, यह देश सदियों से गुलाम रहा है, दो सौ वर्ष अंग्रेजों का शासन रहा है। हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने अनवरत आंदोलन किया है, जिसका मैं नाम गिनाना चाहूँगा। सत्रह सौ सत्तावन से पलासी की लड़ाई से आंदोलन चला, सत्रह सौ सत्तावन की लड़ाई, सत्रह सौ चौंसठ की लड़ाई, फिर अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई, उन्नीस सौ बीस की लड़ाई, उन्नीस सौ तीस की लड़ाई, उन्नीस सौ बाईस की, की चौरी चौरा कांड, तो ये आंदोलन चलता रहता है।
बिल्कुल, आप तमाम इतिहास को बता रहे हैं, लेकिन अभी हम लोग मौजूदा समय की अगर बात करें, बिल्कुल आंदोलन चलता रहता है और आंदोलन अपनी जो है मांग के लिए करना भी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है मेरा, उसके बाद हम लोग यहाँ पर साहित्य चलेंगे, उन्होंने लिखा क्या है उसको जो है जानने का प्रयास करेंगे। लेकिन सवाल यही है कि ब्रजभूषण शरण सिंह की क्या गिरफ्तारी तय है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जो एक नहीं सात बेटियां ने आरोप लगाई है, एक झूठी हो सकती है, दो झूठी हो सकती है, सात झूठी नहीं हो सकती है। सप्त रंग आकाश में भी सात रंग है, हैं? हमारे यहाँ जब पांच आदमी बैठते हैं तो पांच को हम परमेश्वर बोलते हैं। पांच तत्व से आपका शरीर भी बना है। यहाँ तो सात लड़कियां हैं सर, हमारी शरीर बना है।
बिल्कुल, पंच तत्व से हमारा शरीर बना, लेकिन हम बढ़ते हैं कि आखिर पंच तत्व के लिए और इस देश को चुनौती देने के लिए, यानी कि देश के प्रधानमंत्री राजा को चुनौती देने के लिए आखिर साहित्य क्या बोलता है, कलम क्या बोलता है, उसके बाद मैं आपसे आपके पास आऊँगा। लेकिन पहले यहाँ पर भैया का रुख करेंगे। क्या कुछ लिखा है आपने?
जगे नहीं तो खो जाएगी भारत की पहचान, भगत सिंह आजाद के वंशज वाली ये पहचान, बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान।
हिंदुस्तान बचा लो अपना हिंदुस्तान, अपना हिंदुस्तान।
सागरों के पार जिसने मान देश का रखा है, सागरों के पार जिसने मान देश का रखा है, वो ही अपने घर में होते परेशान है। सोना चांदी कांस से भर दी है माँ की गोद, उन माँ के लाडलों पर होता अत्याचार है। क्यों इनको भूल रहे हैं, क्यों इनको भूल रहे हैं, देश के कर्णधार, बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान।
क्यों इनको भूल रहे हैं, धार लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान।
अच्छे दिन लाने का वादा तुमने किया, अच्छे दिन लाने का वादा तुमने किया, जाने कैसे कैसे दिन देखने को आ गए। जय जवान जय किसान नारों को लगाने वाले, देश के खिलाड़ियों का हक तुम खा गए। देश कमाने बढ़ाने वाले, देश कमाने बढ़ाने वाले, हीरो हैं परेशान, बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान। पीएम क्या मजबूरी है, क्यों भूषण जरूरी है? मोदी क्या मजबूरी है, क्यों भूषण जरूरी है? मन की बात देश को हो दिल से बताइए, मन की बात देश को हो दिल से बताइए। देश की जनता जागी उठी है, देश की जनता जागी उठी है, मच गया हाहाकार, बचा लो अपना हिंदुस्तान, बचा लो अपना हिंदुस्तान। मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ, मेरे दिल के कुछ और भी दर्द हैं, कुछ और भी मैं आपसे बयां करना चाहता हूँ कि मान दिलाने आया हूँ। हमारी बहन और बेटियों के साथ इन्होंने जो अन्याय किया है, कहीं ना कहीं इनके साथ जो हमने देखा इनका यौन उत्पीड़न हुआ है, तो उनके लिए मेरी कुछ पंक्ति हैं कि हमारे बहनों के साथ यदि हम नहीं खड़े हुए तो आप समझ सकते हैं आने वाले टाइम हमारा क्या होगा। मान दिलाने आया, एक मिनट, मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ, मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ, सोए हुए भारत का अरमान जगाने आया हूँ, मान दिलाने आया हूँ। भारत जिंदाबाद रहेगा इंकलाब के नारों में, भारत जिंदाबाद रहेगा इंकलाब के नारों में। लूट ली बहनों की अस्मिता देश के हुक्मरानों ने, खोई हुई बेटी का विश्वास दिलाने आया हूँ, मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ।
पाएगा मान और सम्मान
मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? आज तक इतिहास साक्षी है, जिसने लड़ाई लड़ी है उनकी जीत पक्की हुई है।
हो भारत माता रोई है देश के गद्दारों से, बने मुखौटा सेवक का लूट मचाने वालों से। भारत माँ का कर्ज चुकाने तुम्हें जगाने आया हूँ, मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ। धर्मवाद और जातिवाद में कब तक बटते रहोगे, धर्मवाद और जातिवाद में कब तक बटते रहोगे। फूट डाल शासन करने की नीति सहते रहोगे, फूट डाल शासन करने की नीति सहते रहोगे। उठो साथियों जगो साथियों, अपना फर्ज निभाना है, भारत माँ की रक्षा में प्राणों को बिसराना है। मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ, सोए हुए भारत का अरमान जगाने आया हूँ, मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ।
बहुत ही खूब कहा है कि मान दिलाने आया हूँ, सम्मान दिलाने आया हूँ, लेकिन मान और सम्मान मिलेगा कैसे, ये बड़ा सवाल है। क्योंकि ब्रजभूषण शरण सिंह जो बयान देते हैं उसमें साफ तौर पर ये कहते हैं कि उन्होंने ना किसी का मान बिगाड़ा है, ना किसी का सम्मान बिगाड़ा है। लेकिन अब देखना ये पड़ेगा कि इस मान सम्मान की लड़ाई में vinesh phogat जीतती हैं या फिर ब्रजभूषण शरण सिंह जीत जाते हैं। कैमरामैन सुमित के साथ ऋतिक सविता, jantar-mantar.